राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हरे कृष्णा। भक्तों, तो एकादशी से ही जो है दीपावली की जो पूजा पाठ जो शुरू हो जाते हैं। एकादशी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। तो एकादशी को रंभा एकादशी भी कहते हैं। जो माँ लक्ष्मी है उनका एक नाम रंभा भी है। तो जो अपनी घर की साफ सफाई या जो डेकोरेशन वगैरह करते हैं, साज सज्जा करते हैं, तो उसका आपको जो है शुभारंभ कर देना चाहिए एकादशी के दिन से ही। वैसे तो दीपावली का जो है त्यौहार माना जाता है धनतेरस से, लेकिन धनतेरस से ही पहले एकादशी जो पड़ती है दीपावली की, वहीं से ही दीपावली की शुरुआत हो जाती है। तो एकादशी वाले दिन यानी कि जो ये रंभा एकादशी होती है, इसे रमा एकादशी भी कहते हैं, रंभा एकादशी भी कहते हैं। तो इसमें भगवान विष्णु की जो ये है कार्तिक मास सबसे प्रिय है और कार्तिक मास में ही दिवाली पड़ती है और कार्तिक मास की जो एकादशी है वो भगवान विष्णु को सबसे प्रिय है। और इस रंभा एकादशी का जो है बहुत ही ज़्यादा महत्व है, इसलिए भी है क्योंकि ये एकादशी का जो पड़ती है ये कार्तिक मास में पड़ती है और इसमें विशेषकर माँ लक्ष्मी की पूजा होती है, तो बहुत ज़्यादा इसका महत्व है। और इस बार जो है एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, तो कुछ लोग तो 27 को भी रखेंगे, लेकिन सत, व्रत जो है 28 तारीख को, 28 तारीख को ही रखना चाहिए। तो क्योंकि जो 27 तारीख है वह उसमें ये है दशमी भी है, तो दशमी युक्त व्रत जो रखा नहीं जाता है। कहते हैं कि जो दशमी युक्त व्रत व्रत रखता है तो उसका फल जो है राक्षसों को मिलता है और राक्षस बलवान होते हैं। तो इसलिए हमेशा ही जो जो भी एकादशी दशमी में दशमी से युक्त हो तो उसे व्रत को रख नहीं रखना चाहिए। तो 28 तारीख को एकादशी का व्रत रखें और मैं तो यही कहूँगी सबको एकादशी का व्रत जरूर रखना चाहिए। इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। एकादशी का व्रत रखने से घर में धन धान्य की वृद्धि होती है, सुख समृद्धि आती है, खुशहाली आती है और सौभाग्य आता है। तो जिन्होंने मतलब एकादशी का व्रत जो नहीं भी रखते हैं तो मैं तो कहूँगी यही कि कम से कम kartik snan कर रहे हो तो कार्तिक मास की जो ये एकादशी पड़ रही है, ये रमा एकादशी, तो इसका व्रत सब जरूर रखें। और वैसे तो मेन मेन तिथियों का व्रत रखना ही चाहिए, जैसे एकादशी है, धनतेरस है और कई लोग द्वादशी का भी रखते हैं और छोटी दिवाली भैया दूज का भी रखा जाता है। खैर ये है इनका अपना महत्व है। और एकादशी की रात को हमें जो है बिल्कुल अखंड ज्योत जलानी चाहिए। वैसे तो कई कई लोग 5 दिन के 7 दिन के अखंड ज्योत जलाते ही हैं, लेकिन ज़्यादा ना जला पाए तो एक दिन एकादशी के दिन अखंड ज्योत जरूर जलाएं। तो क्या है, ये भगवान विष्णु की इसमें पूजा होती है और कार्तिक मास भगवान विष्णु को इसलिए प्रिय है क्योंकि ये जो है भगवान ये ये जो देवी राधा है तो उनका ही बनाया हुआ ही मास है। तो इस इस वजह से भगवान विष्णु की तो पूजा होती है और माँ लक्ष्मी की भी इसमें पूजा होती है। तो कार्तिक मास में हमें बहुत ही ज़्यादा पूजा पाठ करने का विधान है। भगवान विष्णु की पूजा होती है, माँ लक्ष्मी की पूजा होती है, भगवान शंकर की पूजा होती है, या शिव परिवार की पूजा होती है और कृष्ण भगवान जी की तो पूजा होती ही है। तो हमें एकादशी वाले दिन क्या करना चाहिए? नहा धोकर और नहाने भी के भी पानी में हम पहले थोड़ा सा गंगा जल मिला लें और काले तिल मिलाकर स्नान करें। और एकादशी के दिन हो सके तो पीले वस्त्रों को ही धारण करें और अपने घर के मेन दरवाजे पर जो है कि अगर हाथ के जो छापे हैं, कोई छोटी कन्या हो उससे मेन दरवाजे पर, क्योंकि दिवाली से पहले की एकादशी है, एक तरफ़ हल्दी का और एक तरफ़ कुमकुम का छापा हाथ से लगवाएँ।
तो ये वस्त्र हम समर्पित कर रहे हैं भगवान जी को, सत्यनारायण स्वामी को। ये अपने वस्त्र भी समर्पित कर दिए हैं।
अगर छोटी कन्या नहीं है तो घर की बहू बेटी भी जो है घर के दरवाजे पर छापा लगा सकती है। तो ये बहुत शुभ माना जाता है और एकादशी के दिन से ही घर की चौखट को भी पूजना चाहिए। उसके बाद ही हमें घर को सजाना चाहिए, साज सज्जा करनी चाहिए दिवाली के लिए, क्योंकि अगर जो हमारे घर की मेन चौखट होती है उसकी पूजन का विशेष महत्व होता है और उसकी हमें हल्दी, कुमकुम, फूल, चावल आदि से भी हमें, चावल तो नहीं, कुमकुम, फूल आदि से और हल्दी से हमें पूजन करना चाहिए चौखट का और फिर अपने घर की जो है सजावट को आरंभ करना चाहिए। तो इसका अपना विशेष महत्व है। तो ये भी हम एकादशी के दिन कर सकते हैं। एकादशी के दिन पीले वस्त्र पहने बहुत शुभ होता है और एकादशी पर हल्दी के स्वास्तिक लगाएँ तो ये भी बहुत शुभ होता है घर में। और एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि एकादशी के दिन हमें पूजा कब करनी है और कब नहीं करनी है। तो एकादशी के दिन जो है 28 तारीख को सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े नौ बजे के बीच पूजा बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि इस समय राहु काल है। तो ये इस राहु काल में की गई पूजा का हमें कोई फल नहीं मिलता है और शुभ भी नहीं मानी जाती है, तो इसलिए इस समय पूजा ना करें। और जब भी हम एकादशी का व्रत करें या कोई भी व्रत करें तो सबसे पहले हमें क्या है, संकल्प ले लेना चाहिए कि जैसे हम एकादशी का व्रत कर रहे हैं तो हमें भगवान विष्णु का नाम लेकर संकल्प करना चाहिए कि हे भगवान श्री विष्णु, मैं ये संकल्प ले रही हूँ कि अपना नाम बोलकर, अपना गोत्र बोलकर कि मेरा ये जो ये व्रत है और ये मेरा निर्विघ्न पूरा हो और मेरे से अगर कोई भूल चूक त्रुटि हो जाए तो मुझे क्षमा करना और मेरा व्रत जो है कि स्वीकार करना। तो इस तरह से संकल्प लेकर एकादशी का व्रत करें और हर व्रत को ही संकल्प लेकर करना चाहिए। ये कहा गया है अगर हम बिना संकल्प के ही कोई व्रत करते हैं तो वो आधा अधूरा माना जाता है। तो इसलिए ही हमेशा संकल्प लेकर पूजा करनी चाहिए और उसके बाद हमें संकल्प लेने के बाद कथा सुननी चाहिए, फिर आरती करनी चाहिए और आरती करने के बाद भगवान का भोग लगाना चाहिए और चांदी के सिक्के की भी पूजा एकादशी के दिन से ही कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये रंभा एकादशी है, माँ लक्ष्मी की एकादशी है। इसमें माँ लक्ष्मी की पूजा कर भी का महत्व है। रोली, चंदन और फूल आदि से ही जो है चांदी के सिक्के पर तिलक लगाकर हमें जो है पूजा करनी चाहिए। और हमें दीपदान का कार्तिक के महीने में बहुत विशेष महत्व है, तो हमें दीपदान करने चाहिए। दीपदान हमें पीपल पर, बड़ पर और शमी के वृक्ष पर, तुलसी माता पर तो करते ही हैं, और घर के दोनों दहलीज पर, चौखट पर, और इसके अलावा जो मेन मेन पौधे हैं, पीपल जो आंवले का पौधा है, तो उन पर भी हमें दीपदान करना चाहिए, बहुत ही शुभ माना जाता है। दीपदान का जो है कार्तिक के महीने में बहुत ही महत्व है। तो इस तरह से हमें कार्तिक की जो मास में जो है दीपदान करना चाहिए। और एकादशी का व्रत इसमें दिन पड़ता है तो इसका अपना बहुत ज़्यादा विशेष महत्व हो जाता है। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की, माँ लक्ष्मी की पूजा अवश्य करें। और वीडियो जरा भी अच्छी लगी हो, जरा काम की भी लगी हो, कुछ ज्ञान मिला हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट और शेयर भी करें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।